नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आंवला को आप किसी भी रूप में खाएं, वो हमारे लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। मैंने आपके साथ आंवला के लड्डू, जैम, दो तरह के मुरब्बे, काफ़ी सारी रेसिपी शेयर की है। आज आपके साथ शेयर करने जा रही है आंवला की सूखी सब्जी। खाने में बहुत ही मज़ेदार लगती है। आप एक बार बनाकर रख दें और इसे आप चार से पाँच दिन तक आराम से रख सकते हैं और काफ़ी फ़ायदेमंद है, तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उसके लिए 250 ग्राम मैंने आंवला ले लिए हैं और पाँच से छः मैंने ये मोटी वाली हरी मिर्ची ले ली है। अब इसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया था आंवला को और कपड़े की मदद से पोंछ लिया था। अब आंवला को इस तरह से हमें टुकड़ों में काट लेना है और इसके बीज हमें निकाल लेने हैं। इसी तरह से मिर्ची का ऊपर का जो डंठल है वो भी काट लेना और इसे हमें मिर्ची को भी गोल गोल काट लेना है। इस तरह से मैंने दोनों को काट कर रख दिया है। अब हम गैस को ऑन करेंगे, कढ़ाई रख देंगे और इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच जितना तेल। जैसे गर्म हो जाएगा एक चौथाई चम्मच मेथी दाना, एक चौथाई चम्मच अजवाइन, एक चौथाई चम्मच सौंफ, एक चौथाई चम्मच जीरा। इन सबको आपको बिल्कुल धीमी आंच पर ही भूनना है, तेज़ आंच पर नहीं भुनेगा, नहीं तो जल सकता है। चुटकी भर हींग डाल देनी है। साथ ही साथ आपको इसके अंदर डालना है आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर। दोनों को अच्छे से मिक्स कर ले। अब इसके अंदर कटे हुए आंवला और मिर्ची डाल ले। जब ये दोनों डाल ले तभी आप गैस की आंच को बढ़ा लीजिएगा। मसाले डालते हैं तब तक नहीं। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे इसके अंदर। अच्छे से सबको मिक्स कर लेंगे। बनाना भी काफ़ी आसान है और गर्मा गर्म रोटी के साथ बहुत ही बढ़िया लगता है। बच्चे भी एक दो खा लेंगे। अच्छे से मसालों के अंदर मैंने इसे मिक्स कर लिया है। ढककर इसे बिल्कुल धीमी आंच पर चार से पाँच मिनट तक पकाएंगे। तो यहाँ पर तकरीबन पाँच मिनट हो गए हैं और हमारी जो आंवला की सूखी सब्जी है तैयार है। आप देख सकते हैं काफ़ी आंवला जो है क्रिस्पी हो गए हैं। चलिए इसे चेक कर लेना है। आप देख सकते हैं आंवला अच्छे से पक गए। तो लीजिए तैयार है एकदम बढ़िया सी आंवला की सूखी सब्जी। इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको बहुत ही पसंद आएगी। और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। कल फिर मिलती हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you for watching.